Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ tandoori chicken की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाने के लिए मैंने पांच chicken drumstick लिए हैं और इसे बीच में से स्लिट कर लिया है। इसमें आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्ची पाउडर, आधा टीस्पून chaat masala, एक टीस्पून tandoori masala, थोड़ी सी Kasuri methi, थोड़ा सा हरा धनिया, एक टीस्पून पिसा हुआ लहसुन, एक टीस्पून पिसा हुआ अदरक, एक नींबू का रस और डेढ़ टेबलस्पून दही डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अचार का तेल है, ये भी एक टेबलस्पून हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। पैन में तेल गरम कर लिया है। अभी हम इसमें ये मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देंगे और इसे शैलो फ्राई कर लेंगे। इसे हमने दोनों साइड से अच्छे से फ्राई करना है। चिकन अच्छे से फ्राई हो गया है, इसे हम निकाल लेते हैं। देखिए, tandoori chicken तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगे तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.